हेलो फ्रेंड्स क्या आपके साइट पे भी थ्रेडिंग के पहले रिबार पे कोल्ड स्टील फोर्जिंग किया जाता है कोल्ड स्टील फोर्जिंग किया है क्यूं करते हैं और कैसे किया जाता है कोल्ड फोर्जिंग में किसी भी मेटल को कंप्रेस करके डाई के हिसाब से मेट जिससे की स्ट्रेंथ में बड़ोतरी होती है और इसमें हम लोड कितना देते हैं 140 kg पर सेंटीमिटर स्क्वेर हैं फोरजिंग करने का एक और परपस होता है एंड को बल्च करना ताकि थ्रेडिंग करते वक्त स्टील के डाया में जो डिक्रिमेंट होगा उसको नलिफाय कर सके अब यह सब कैसे करते हैं फ्रेंट्स जिस्ट फो यूर रेफ्रेंस यह 32 mm स्टील रिबार का डाई और पंच है जो मशीन के अंदर होता है इसी के अंदर स्टील को इंसर्ट किया जाता है डाई के इनर साइड में आपको कौनिकल और स्क्वेर साइड देखने को मिलेगा कम्प्रेस करने से स्टील का थिकनेस 3-4 mm बढ़ता है जो की थ्रेडिंग करने पे फिर से नेट 32 mm का हो जाता है और यह सब एंबियन टेम्परेचर पर किया जाता है और फिर इसे पीविसी केप से कवर कर दिया जाता है तो प्रोटेक्ट इट फ्रॉम गेटिंग डेमेज